दोस्तों, यदि किसी वृत्त की परिधि एक सौ चौवन सेंटीमीटर है तो vrit_ka_kshetrafal क्या होगा? तो वृत्त की परिधि से पहले आप आर निकालिए, उसके बाद जो है vrit_ka_kshetrafal का फार्मूला लगाइए। तो वृत्त का परिधि जो होता है वो होता है टू पाई आर. तो टू पाई आर बराबर आपको एक सौ चौवन दिया गया है, वो लिखिए। यहाँ से जो है आर का मान निकालिए, टू इंटू बाईस बटा सात गुना आर बराबर एक सौ चौवन। यहाँ से बाईस से कटा दीजिए, कट जाएगा। बाईस सते जो है, बाईस सते ये पूरे सात बार में कटेगा, बाईस सते एक सौ चौवन। उसके बाद यहाँ पे देखिए सात इधर आके गुना कर लेगा तो यहाँ आपका आर बराबर निकल जाएगा सात सत्ते उनचास बटे में हो जाएगा दो। तो ये आपका आर का मान निकला। अब आपको क्षेत्रफल निकालना है, क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर। तो पाई का मान दिया गया है बाईस बटे सात गुना आर का मान आपका है उनचास बटे दो गुना उनचास बटे दो। सात से कटाइए, सात से सात सत्ते उनचास, सात बार में यहाँ सात एक बार में, उसके बाद यहाँ दो से कटाइए ग्यारह, उसके बाद आपका ऊपर में हो गया ग्यारह सत्ते सतहत्तर गुना उनचास बटे दो। तो इसको गुना कर लीजिए, सतनामा तिरसठ के तीन बाकी छः, सात चौक अट्ठाईस, छः चौंतीस, सात चौक अट्ठाईस, छः चौंतीस, तीन सौ तैतालीस, तीन सौ तैतालीस, तीन चार तीन सात, चार तीन सात तीन और बटे से दो कर दीजिए। तो दो एकम दो, दो अठे सोलह, एक पर सात सत्रह, दो अठे सोलह, एक पर तीन तेरह, तुचकी बारह, दो पंचे दस, अठारह सौ छियासी दशमलव पाँच। यदि सेंटीमीटर में दिया गया है तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा आंसर आपका। तो उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे।